दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूँ Devesh. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम दो बेहद बुरी लेकिन साथ में तीन अच्छी खबरें लेके आए हैं, हम सभी से जुड़ी हुई हैं, इसलिए ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों चर्चा करते हैं जम्मू कश्मीर की। उसके पहले दोस्तों जब कश्मीर फाइल्स मूवी आई थी तो भारत से लेके अमेरिका, अमेरिका से लेके इजराइल तक बड़े-बड़े लोगों का कहना था कि ये फिल्म नहीं है, बलगर प्रोपेगेंडा है। तो भैया जी फिल्म आपको प्रोपेगेंडा लगी तो असलियत देख लीजिए। आधार कार्ड देख देख कर फायर खोला गया। ये जो कांड हुआ है उसके बाद बड़े-बड़े विद्वानों का, नेताओं का, कांग्रेसी लीडर्स का कहना है कि भैया धारा 370 हटाई काहे को, क्या हुआ उससे। तो भाई साहब ध्यान दीजिए, ये लोग सबसे बड़े आतंकी हैं, क्योंकि ये आतंकी घटनाओं के बाद आतंकियों के मैसेज को मजबूत करते हैं। इन लोगों से एक छोटा सा सवाल पूछा जाना चाहिए कि भैया जी आपने 370 को 70 साल दिए, अब भैया 370 के बिना 7 साल तो दो, थोड़ा समय तो दो। आतंकी भी यही बताना चाहते हैं कि भैया 370 को हटाने के बाद कोई बदलाव नहीं हुआ। तो ये लोग वास्तव में आतंकियों के मददगार हैं जो अखबारों में बड़े-बड़े स्टेटमेंट पास करते हैं। रही बात मोदी सरकार की, तो भैया हाथ जोड़ के निवेदन है कि हम कब तक डिफेंसिव बने रहेंगे। अमेरिका पाकिस्तान से लेके अफगानिस्तान तक हर जगह ऑफेंसिव स्ट्राइक कर सकता है, तो हमें किस चीज का इंतजार है भैया जी? हमें भी करना चाहिए, बहुत जरूरी है। अभी हमें अपने घर में डर लग रहा है, लेकिन इस खेल को बदलना होगा। हमारे दुश्मनों को उनके घरों में घबराहट होने लगे, ऐसा डर हमें पैदा करना होगा। साथ में दोस्तों दूसरी बेहद बुरी खबर आ रही है दिल्ली से। इस घटनाक्रम की भाई साहब जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। नए साल के नशे में इस तरह से चूर-चूर होना किसी भी दृष्टिकोण से जायज नहीं है। पुलिस और प्रशासन इस पूरे घटनाक्रम की जांच पड़ताल कर रही है। उम्मीद है, अपेक्षा है कि दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। लेकिन दोस्तों ये घटनाक्रम एक तरफ, हम अपना थोड़ा सा अनुभव आपके साथ साझा करना चाहते हैं। जब हम काफी समय तक अमेरिका में रहे और आप में से जो लोग एनआरआई होंगे अभी उनको ये बात पता होगी, वो भी सहमत होंगे कि पश्चिमी देशों में एक अच्छी बात है। वो अच्छी बात ये है कि एक्सीडेंट होने के बाद वो लोग मारते पीटते नहीं है। पब्लिक जो आसपास खड़ी होती है वो फालतू में तमाशबीन नहीं बनती, हाथ साफ नहीं करती। भाई साहब एक्सीडेंट होने के बाद दोनों गाड़ियों के जो लोग हैं वो साफ-साफ बाहर निकल के आगे खड़े हो जाते हैं और पुलिस का इंतजार करते हैं। अरे भैया एक्सीडेंट होने के बाद उनका सबसे पहला सवाल होता है, इज एवरीथिंग ओके? हमारे देश में ऐसा क्यों नहीं है भाई साहब? इसलिए पश्चिमी देशों से अच्छी बातें सीखना चाहिए। एक्सीडेंट हुआ है तो भैया उसके बाद अब चीजों को संभाला जाना चाहिए। अब दोस्तों जब अमेरिका की बात चली ही है तो भैया एक अच्छा घटनाक्रम भी सुन लीजिए।
अमेरिका में भैया बड़ी माथा फोड़ी चल रही है कि TikTok पे बैन लगा दो, TikTok पे बैन लगा दो। तो नेता लोग कह रहे हैं कि हम जो है TikTok पे बैन नहीं लगा सकते, ये प्रभावकारी नहीं होगा। तो भैया United States Federal Communication Commission के वरिष्ठतम अधिकारी का कहना है, सुबह उठ के आंखें मूंदते मूंदते हम नहीं कह रहे हैं कि भाई साहब ये डरने घबराने की बात नहीं है, भारत ने TikTok पर बैन लगा के दिखाया है और प्रभावपूर्ण ढंग से ये TikTok पर बैन काम कर सकता है, ये भारत में देखा जा सकता है। TikTok राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है, उसके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए। इसमें भारत का उदाहरण हमारे सामने है, भारत रोल मॉडल है, विश्व गुरु है, हमें भारत को फॉलो करना चाहिए। देख लीजिए दोस्तों, जमाना बदल चुका है। अब हम पश्चिमी देशों का पिछवाड़ा नहीं देखते कि उन्होंने क्या किया, कब कैसे किया। ना भैया, आज पश्चिमी देश पूरब से उम्मीद लगाए बैठे हैं कि सूर्योदय अगर कहीं से होगा तो भारत से होगा, भारत से सीखो। साथ में दोस्तों हमारे यहाँ बड़े बड़े विद्वान लोग कहते हैं कि साहब चीन को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, तो भैया ये क्या है, देख लीजिए आप, पैंतालीस हजार करोड़ का मोबाइल एक्सपोर्ट हुआ है, पचास हजार डायरेक्ट जॉब पैदा हुए हैं एप्पल की सप्लाई चेन से, और एक लाख इनडायरेक्ट जॉब पैदा हुए हैं। और दोस्तों इससे किसी गरीब के घर का चूल्हा जला है, और खास तौर पर एप्पल की असेंबली महिलाएं करती हैं, मतलब जमीनी स्तर पर इस घटनाक्रम से पॉजिटिव इंपैक्ट आया है। और मोदी साहब ने टारगेट दिया है एक लाख करोड़ के मोबाइल के एक्सपोर्ट का, मतलब ये जो रोजगार के आंकड़े हैं ये और मजबूत होंगे और ज्यादा बढ़ेंगे। साथ में दोस्तों जर्मनी ने हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च करी थी, अब जो है जर्मनी के बाद नंबर दूसरा देश होने वाला है भारत, क्योंकि भारत में वंदे भारत मेट्रो ट्रेन जल्दी ही लॉन्च होने वाली है जो हाइड्रोजन से चलेगी, ना धूल धुएं धुक्कड़ की कोई टेंशन, सुरक्षा भी रहेगी पुख्ता। ये जो ट्रेन बनेगी वो पैसेंजर का ना केवल समय बचाएगी बल्कि स्वास्थ्य की भी सुरक्षा करेगी। साथ में दोस्तों देखिए सरकारी कंपनी GAIL कितना बढ़िया काम कर रही है, साठ करोड़ में लगा रहे हैं बायोगैस प्लांट, गीले कचरे से ये बायोगैस निकाल रहे हैं। उनका कहना है बेंगलोर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से कि भैया जी हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, कोई फीस नहीं चाहिए, आप तो हमें गीला कचरा दे दो, उससे हम बायोगैस निकाल के बेच लेंगे। तो इस तरह का ये जो बायोगैस प्लांट बेंगलुरु में लग रहा है ये शुरुआत होना चाहिए, अंत नहीं। देश के हर बड़े शहर में इस तरह के बायोगैस प्लांट बनने चाहिए ताकि हम सस्ते कचरे से महंगी गैस का उत्पादन कर सकें। रही बात दोस्तों, आप बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स लोग कह रहे हैं कि साहब इस साल जो है शेयर मार्केट में पैसा बनाना कठिन होगा, एक तरफा बढ़ोतरी नहीं आएगी मार्केट में, तो पैसा कैसे बनेगा? पैसा बनेगा आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजीज के माध्यम से। तो वही तो हमने पढ़ाई है आत्मनिर्भर ऑप्शंस और फ्यूचर्स कोर्स के माध्यम से। साथ में आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो ज्वाइन कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स, जिसमें हम आपको सिखा देंगे सदाबहार बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी। तीनों के तीनों कोर्स एक से बढ़कर एक हैं, आपको समझ में आएगा, निश्चिंत रहिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद, जय श्री राम।